एक बार फिर से दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार। और आज की इस वीडियो में महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी, जो कि एक अच्छी यूनिवर्सिटी मानी जाती है, इसके एडमिशन फॉर्म इस समय भरे जा रहे हैं पीएचडी के लिए और भी अन्य कोर्सेज़ के लिए, बट हम पीएचडी के कोर्सेज कवर करते हैं, साथ ही आप और भी अन्य कोर्सेज देख सकेंगे। एप्लीकेशन की लास्ट डेट 31 अगस्त 2021 है। इस वीडियो में ऑल इन्फॉर्मेशन डिस्कस होंगी with prospectus and other details. So please watch the full video till end, and you have any questions, so please use the comment section and ask your questions. So let's start. सबसे पहले नोटिस हम देख रहे हैं महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी, और ये मोतिहारी डिस्ट्रिक्ट बिहार में, चंपारण बिहार में स्थित है। यहाँ पे एडमिशन नोटिस को आप जैसे ही खोलेंगे आपको यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और नीचे पीएचडी के दिखेंगे, जिसमें कि बायोटेक्नोलॉजी आता है, bio botany, chemistry, commerce, computer science, economic, educational studies, English, Gandhian and peace studies, Hindi, library and information science, management science, mathematics, media, physics, political science, Sanskrit, social work, sociology and zoology. Important date जो है, ये नोटिस, ये प्रॉस्पेक्टस एक अगस्त को जारी हुआ था। पाँच अगस्त से एप्लीकेशन शुरू हुए हैं और इसकी लास्ट डेट आपको बता दिया मैंने पहले, थर्टी वन अगस्त है। तो ये आप नीचे जो ईमेल लिखा है इस पर आप कमेंट कांटेक्ट कर सकते हैं और वेबसाइट भी आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और सारी डिटेल्स पे। तो आप इसे साइट पे आना है आपको, ये ऑफिशियल साइट है M G C U B dot A C dot in, ठीक है। ऊपर आपको ये साइट दिख रही होगी, आप इसी साइट पे आइएगा और ऊपर सेक्शंस ब्लिंक हो रहे हैं, एडमिशन दो हज़ार इक्कीस बाईस, रिक्रूटमेंट, ये सेक्शंस आप देख सकते हैं। तो हम एडमिशन सेक्शन पे आ चुके हैं। हमें क्या करना है, U G, P G and P H D का प्रॉस्पेक्टस देखना है यहाँ से। तो हमने क्लिक किया और हम आपको दिखाते हैं। ये प्रॉस्पेक्टस है, एकेडमिक सेशन दो हज़ार इक्कीस बाईस, महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय। आप देख सकते हैं central university establish by an act of parliament. यहाँ पे आप कैंपस देख सकते हैं यूनिवर्सिटी का। ये कैंपस जो है परमानेंट कैंपस, और आप यहाँ पे देख सकते हैं एकेडमिक कैंपस जिसमें कि गांधी भवन आता है, ठीक है, ये कैंपस है। और उसके बाद चाणक्य परिसर आता है, फिर उसके बाद आता है पंडित दीनदयाल उपाध्याय परिसर, फिर आता है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस, वुमेन्स हॉस्टल भी है यहाँ पे। उसके बाद एडमिशन के आप कुछ फीचर्स देख लीजिए, ठीक है। सबसे पहला डिपार्टमेंट आता है कॉमर्स का, और कॉमर्स में पीएचडी में सात सीट हैं, जिसमें कि दो सीट अनरिजर्व वालों की है, तीन ओबीसी और दो एससी वालों के लिए है। और यहाँ पे as per the ordinance number thirty five of the university available on the university website.
उसके बाद आता है हमारा मैनेजमेंट साइंस। इसमें आप पीएचडी इन मैनेजमेंट में देख सकते हैं आठ सीट है और ये भी ऑर्डिनेंस पे काम करेगा। पीएचडी इन कंप्यूटर साइंस में सेवन सीट है और उसके बाद PhD in library and information science में चार सीट हैं, मीडिया स्टडीज़ में छः सीट हैं, एजुकेशनल स्टडीज़ में सेवन सीट हैं, इंग्लिश में आपके सेवन सीट हैं, हिंदी में तीन सीट है पीएचडी की और संस्कृत में पीएचडी की आठ सीट है, बॉटनी में तैंतीस और सॉरी बायोटेक्नोलॉजी में पाँच सीट हैं, बॉटनी में पीएचडी इन बॉटनी में अगर आप करेंगे तो सात सीट हैं, जूलॉजी पीएचडी इन जूलॉजी की सेवन सीट्स हैं और केमिस्ट्री पीएचडी इन केमिस्ट्री में फाइव सीट्स हैं, मैथमेटिक्स पीएचडी में पाँच सीट हैं, फिजिक्स में आप देख सकते हैं पीएचडी इन फिजिक्स में सिक्स सीट हैं। और यहाँ पे पीएचडी के लिए मतलब आप देख लीजिए कि पचपन परसेंट मार्क्स जो हर जगह लगता है वही पचपन परसेंट मार्क्स यहाँ भी चलेंगे। आपके पीजी में पचपन परसेंट होने चाहिए with in the relevant subjects and पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा रिजर्वेशन वालों को। तो क्राइटेरिया वही चल रहा है यूजीसी का। अब इकोनॉमिक में आएंगे, पीएचडी इकोनॉमिक्स में पाँच सीट हैं, गांधीयन में पाँच सीट हैं पीएचडी की, और पॉलिटिकल पीएचडी में पाँच सीट हैं, सोशल पीएचडी में पाँच सीट हैं, सोशियोलॉजी पीएचडी में पाँच सीट हैं। जो डिटेल्स हैं एडमिशन्स ऑफ एंट्रेंस टेस्ट की पीएचडी के लिए वो बाद में बताई जाएंगी, अभी उसकी कोई डिटेल्स नहीं है। यहाँ पे कुछ फीस स्ट्रक्चर है, आप इसको भी देखना चाहें तो देख सकते हैं। पीएचडी के लिए भी फीस यहाँ पे दी रखी है। और ये डिपार्टमेंट है और डिपार्टमेंट के भी कुछ अगर आप डिटेल्स लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। रिसर्च एरियाज़ वगैरह दिया गया है डिपार्टमेंट आप मैंने हर एक डिपार्टमेंट में रिसर्च एरियाज़ हैं, तो आप इसको बहुत अच्छे से पढ़िएगा तो आपको सारी डिटेल्स के बारे में पता चल जाएगी। अब यहाँ पे हम आ गए हैं admission criteria. Admission to various under graduate, post graduate and PhD programme of study offered by the university during the academic session 2021-22 shall be made on the basis of marks scored in common national level entrance examination to be conducted by the university or by a score of test conducted by an any recognized national testing agency, example जैसे JEE Main, और by any other mechanism. आप अगर कोई नेशनल लेवल एग्जामिनेशन देते हैं तो वो भी एलिजिबल होंगे, अदरवाइज यहाँ पे यूनिवर्सिटी जो है common national level entrance examination कराती है। फीस की बात करें तो application fees general OBC WS की पाँच सौ रुपये है, एस सी एस टी की दो सौ, इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं आप तो पैंतीस सौ रुपये है, पी डब्ल्यू डी वालों के लिए कोई फीस नहीं है। पैटर्न क्या होगा सिलेबस का, तो pattern and syllabus of entrance examination, please visit the university website W W M G C U B dot A C dot in for details of pattern and syllabus of the entrance examination. तो आप इसको देख लीजिएगा, अदरवाइज आप कमेंट में बताइएगा, फिर उसके लिए वीडियो बन जाएगी। तो अभी मेन मुद्दा है कि हम एप्लीकेशन फॉर्म आपको बता सकें जिससे कि आप अप्लाई अगर नहीं कर रहे हैं तो करें। अब यहाँ पे ये हेल्प डेस्क है, यहाँ पे नंबर भी है, आप बात भी कर सकते हैं और ईमेल वगैरह भी कर सकते हैं।
क्लासें हर हाल में एक अक्टूबर से कमेंस हो जाएंगी, मतलब स्टार्ट हो जाएंगी। तो एग्ज़ाम का जो डेट है वो भी, एग्ज़ाम मतलब आपके जल्दी ही होंगे। ऑर्डिनेंस को आपको देखना है, ऑर्डिनेंस नंबर, ये जो ऑर्डिनेंस की बात हो रही थी, आप इस ऑर्डिनेंस को देखेंगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा। अप्लाई ऑनलाइन आप यहीं से कर सकते हैं, फी स्ट्रक्चर देख सकते हैं, ब्रोश्योर भी देख सकते हैं आप, और, और भी जितनी भी चीज़ें आप देखना चाहें सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिलेंगी। तो अगर आपको कुछ चीज़ें नहीं समझ में आती हैं तो उसके लिए आप अच्छे सा कमेंट ज़रूर करें और मैं रिप्लाई करूँगा। और अगर हो पाएगा कि आप किसी वीडियो की डिमांड रखते हैं तो उस पर वीडियो भी बनाई जाएगी। तो आज की वीडियो यहीं तक, धन्यवाद।